हालो स्टूदेंस मैं आपकी टीचर खुली रिपॉर्ट टोड़े पर डिसकस इंग्लिश इंपॉर्टेंट पार्टी का इंग्लिश के कुछ ऐसा इंपॉर्टेंट टॉपिक हम डिसकस करने वाले हैं जो बेसिक है बिल्कुल बेसिक है पर आप अगर एक्जाम की तियारी कर इसकी पंजर स्टेत के एक्जाम की तियारी कर रहे हो। तो इसमें वो बहुत इंपॉर्टेंट आए इजेक्टिव पर पोजिशन कैसे यूज होती है हमने अलग से टॉपिक कर र रिखाय कि एजेक्टिव क्या है प्रपोजिशन क्या है कोण-कोण होती है उनके में दे रखे हैं clear पर कुछ interesting facts हम discuss करने वाले हैं जैसे है कि at जो at हो कहां कहां use होता है ठीक है तो सबसे पहले क्याते है we use at with adjective like good, bad, amazing, brilliant and terrible clear to talk about skills and ability जब हम किसी के skills की बाद ability की बाद करते हैं तो we use at clear बचा है बहुत बहुत important है जो first sentence है तो यह अगर आप तंजाब स्टेट से ब्लॉंग करते हो तो स्टेट के एक्जाम में most repeated है clear बहुत बार repeated even SSC में repeated है he is really good at English बच्चे क्या करते है in लिख देते है good in English जो नहीं सिखा आता है in तो वो in ही चलता है देखते है कि पढ़ने में ठीक लग रहा है तो इन लगा देते हैं बच्चा बिल्कुल गलत है वो in नहीं आएगा यहां पी at आएगा तो आपको इसके अच्छे से नोट्स बना ले नहीं है बच्चा यह आपकी speaking के भी काम आता ठीक है तो यहां English के इलावा कुछ भी word आजाए clear कोई subject आजाता है तो उसमें at आएगा she is amazing at the piano ठीक है that is ability they are terrible at the organizing anything clear I am not very good at drawing clear तो यह क्या है skills और ability के साथ we should use at तो हम at use करेंगे clear तो next चलते हैं about about कब use करते हैं clear we often use about with adjective of feeling like angry excited happy nervous sad stress worried etc clear to explain what is causing that feeling ठीक है feel के लिए feeling के लिए हम about use करते हैं I am angry about the decision clear तो यहां क्या आएगा about आएगा he is nervous about the presentation she is excited about the new job they were worried about the exam तो feeling के लिए क्या एगा अपने ठीक है कोई भी चाहिए angry excited happy nervous कोई भी feeling है तो उसके साथ we use about clear बचाहिए यह most बहुत जादा इंपोर्टन है आपको फिल्लप्स में as such ही ऐसा आता है clear जो मैंने आपको पीछे बताया है यह तो SAC में as such आया हुए question है आया हुआ question है तो आपको यह पता होना जाए चोट चोटी बाते हैं जो आपको नहीं पता होती है जिसके कारए आपका question गलत हो जाता है clear क्याते off sometime we use off with feeling के बार क्याता है हम off feeling के सब off we use करते हैं जैसे she was afraid of telling her mom I am frightened of having an accident He is scared of flying You should be proud of your progress clear आप मेरे साथ बने रहिए चैनल को subscribe जरूड कीजिए तो आपको यह difference पता चलने लगेगा कि क्या चीज कहा और कभ यूज हो रही है clear तो आपको ऐसे निया आप बोलते हो कि एक ही मैने video देखी है और उसमें सब कुछ सीखने है यह लिंक होता है जो पिछली वीडियो में हमने किया है जो नेक्स वीडियो में हम करने वाले है तो यह लिंक होता है तो आपको बने रहना है clear अब 2 कहां यूज करते हैं we can use 2 to show the connection between people and thing ठीक है तो यह he is married to the director यह इतना important है married to तो काफी बार पेपर में repeated question एसे में repeated question आएगा clear he is married to the director clear I am addicted to my phone people और things का connection बता रहे है clear clear I am addicted to my phone clear I am allergic to nuts it is similar to old one clear hope so आपको यह clear हो रहा होगा आपने बहुत बार देखा होगा अगर आप practice करते हो clear आप practice करते हो आपको आपको यह clear हो रहा होगा कि हाँ यार वहाँ पे 2 क्यूं आया था वहाँ पे in क्यूं आया था बजाए इसके notes बनाए clear to you आपको याद रहेगा आपको याद रहेगा एसे नहीं रहेगा कि एक बड़ वीडियो सुनी और उसको skip कर दिया आपको यह करना we can also use to to talk about someone behavior to want someone else so यह एक to two होगा क्योंकि इनके लग-लग uses रहते हैं बचा तो two होगा connection बताने के लिए एक किसी का behavior बताने के लिए clear they are really friendly to me was he nice to you ठीक है क्या है behavior बताने के लिए he is always polite to everyone she was very rude to the rude to the waitress clear तो यह दोनों के लिए two ही use होगा अब four, four का meaning अगर हम बने हम क्या हिंदी में लग के लिए use करते हैं exercise is good for you clear stress is bad for you the town is famous for, किसके लिए famous है its cheese I am responsible for, मैं किसके लिए responsible हो to the financial side of business, किसके लिए clear exercise is good for you, ठीक है stress क्या है bad है, ठीक है stress bad है अपके लिए जो town है वो किसके लिए famous है, चीज के लिए मैं किसके लिए responsible हो, financial side of the business clear to next आ जाता है in, in आ जाता है हमारा last है, she is interested in the project clear को वो project में interested है they want someone who is experienced in design I didn't want to get involved in the argument clear, तो बच्चा ये थोड़े थे जो preposition, adjective के साथ preposition आते हैं clear, उसके साथ हमने वो discuss किये है clear, ऐसे छुट छुट topic बच्चा जो basic topic है और आपके एक्जाम के लिए पहले English का base आना जरूरी होना चाहिए clear, तो ये basic knowledge है जो मैं आपको वैसे मैंने अलग से आपको सारे topic करवा रखी है part of speech हमने सारी कर रखी है उसके error practice के लिए exercise कर रखी है clear, vocab की exercise हमने discuss कर रखी है जिनके link description में डार रखी है clear, कोई भी doubt आप टेलिग्राम पे पूछ सकते हैं comment section में पूछ सकते हैं तो ऐसे ही एक next basic video में मिलते हैं आज के लिए इतना ही thank you